नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के BA प्लेटफॉर्म पर। आज के सेशन में नए टॉपिक को फिर से लेकर के आए हैं cyber Security वाले सेशन के अंतर्गत, अर्थात कि BA, BSc, BCom 3rd year के Foundation Course में डिजिटल जागरूकता और साइबर सुरक्षा वाली सीरीज में, जिसमें में हम एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर पर चर्चा कर रहे हैं, वो भी टॉपिक वाइज चर्चा कर रहे हैं, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चर्चा कर रहे हैं दोस्तों। तो ये सभी आपके एग्जाम के लिए या एग्जाम के दृष्टिकोण से ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो ऐसे ही प्रश्नों की जो श्रृंखला हमने प्रारंभ की थी, उस श्रृंखला का आज ये सातवां लेक्चर होने जा रहा है, जिसमें आज हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन टू cyber Security वाले चैप्टर पर। क्लियर है? तो मैं आपको जो है इसका सिलेबस भी मैं आपको डिस्कस करवा चुका हूं और बाकी ज्यादा जानकारी के लिए आपको हमारे डिस्क्रिप्शन को विजिट करना चाहिए और अधिकतम या कहें कि आप अन्य विषयों को फॉलो करने के लिए या अन्य विषय यदि आप पढ़ना चाहते हैं, हमारे द्वारा जो डिटेल में क्लासेस ली गई है वो भी नोट्स के साथ में, तो प्लेलिस्ट को एक बार जरूर विजिट कीजिएगा, आपको आपके सभी सब्जेक्ट फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ने को मिल जाएंगे इसी प्लेटफॉर्म के, है ना, प्लेलिस्ट में जाकर के आप एक बार जरूर विजिट जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन, लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आज का, computer security is the method to defend from the malicious attack. जब भी देखिए साइबर सुरक्षा पढ़ रहे हैं आप लोग, है ना, तो जब भी किसी, किसी भी अटैक्स की बात हो ना, तो उस अटैक को एक फिजिकल अटैक पर मत ले लीजिए, ये साइबर अटैक की चर्चा हो रही है। वो साइबर पर अटैक किस प्रकार से किया जा सकता है? वायरस के माध्यम से, ठीक है ना। तो अटैक से पहले जितने भी नाम आ रहे हैं ना, वो सभी कहीं ना कहीं वायरसेस के नाम ही है, याद रखिएगा। तो क्वेश्चन कहता है कि कंप्यूटर सिक्योरिटी मेलिशियस अटैक से किसको बचाने की विधि है? कंप्यूटर सिक्योरिटी जो है ये मेलिशियस अटैक, मेलिशियस अटैक एक मेलिशियस वायरस होता है, उसके अटैक से किसको बचाने की बात कर रहा है ये कंप्यूटर सिक्योरिटी। कंप्यूटर जो सिक्योरिटी है किसको बचाता है ये? कंप्यूटर को, सर्वर को या मोबाइल डिवाइसेस को, या फिर ऑप्शन डी कहता है इन सभी को। तो याद रहे कंप्यूटर सिक्योरिटी जो है दोस्तों, ये यह कंप्यूटर सिक्योरिटी कंप्यूटर सर्वर और मोबाइल डिवाइस इन सभी को बचा, बचाता है। किससे बचाता है? मेलिशियस अटैक से। इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा स्पीड से लेंगे सेशन ताकि लंबा ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है cyber security is also known as a, cyber security को और हम किस नाम से जानते हैं? इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के नाम से, इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी के नाम से, या दोनों के नाम से, या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट ऑप्शन आपका सी होगा, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी और इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी दोनों ही नाम से हम साइबर सिक्योरिटी को जानते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, which of the following is the category of cyber security. तो पूछा गया है साइबर सिक्योरिटी की कैटेगरी, कौन सी कैटेगरी होगी? नेटवर्क, एप्लीकेशन, इंफॉर्मेशन या फिर ये सभी। तो याद रखिएगा जो है Cyber Security की कैटेगरी की अगर हम बात करें तो नेटवर्क, एप्लीकेशन और इंफॉर्मेशन, ये सभी इसकी कैटेगरी है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, which of the following is the benefit of using cyber security. Cyber security के यूज करने के लाभ कौन-कौन से हो सकते हैं? Business protection against cyber attacks, तो साइबर अटैक्स से जो है प्रोटेक्शन, बिजनेस की बिजनेस प्रोटेक्शन, या फिर protection for data and networks, या prevention of unauthorised user access, या फिर ये सभी। तो याद रहे क्वेश्चन ने क्या कहा था, Cyber Security के लाभ क्या हो सकते हैं। तो Cyber Security होने से बिजनेस प्रोटेक्ट हो जाता है वायरस के अटैक से, और उसके अलावा जो हमारा डेटा होता है या नेटवर्क होता है वो भी प्रोटेक्ट हो जाता है, सुरक्षित हो जाता है, और प्रिवेंशन अनऑथोराइज्ड यूजर एक्सेस की कोई किसी उसको हैक ना करके, हैक ना कर ले, तो हैकिंग से भी ये प्रोटेक्ट हो जाता है। इसलिए राइट आंसर यहां पर भी ऑप्शन डी होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, which of the following is the false under cyber security act in India. तो Cyber Security जो एक्ट आया था उस एक्ट में किस किस को शामिल किया गया था? IT act 2000 को, कंपनी एक्ट 2013 को, आईपीसी एक्ट 1980 को, या फिर इन सभी को। तो एग्जैक्टली दोस्तों इन सभी को इसमें शामिल किया गया था, Cyber Security एक्ट में इन सभी एक्टों को शामिल किया गया था। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। Next question, IT act 2000, IT Act 2000 for cyber security is implemented to safeguard. तो Cyber Security IT Act जो आया है 2000, तो उसमें पूछा जा रहा है कि इस एक्ट को Cyber Security के तहत क्यों लागू किया गया था, किस क्या रीजन क्या था। तो ई गवर्नेंस इसका रीजन था, या फिर ई बैंकिंग इसका रीजन था, या ई कॉमर्स इसका रीजन था, या फिर ये सभी रीजन थे। तो एग्जैक्टली दोस्तों IT act जो Cyber Security के अंतर्गत जो IT act को लागू लागू करने के पीछे ई गवर्नेंस, ई बैंकिंग और ई कॉमर्स, ये सभी इसके कहीं ना कहीं इसके पीछे के उद्देश्य रहे हैं, इसलिए इसका राइट आंसर भी ऑप्शन डी होगा। कितना अच्छा संयोग है ना, सभी के ऑप्शन डी ही आपके राइट आंसर बन रहे हैं, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है, कभी कभी ऊपर नीचे भी होता, कभी कभी फिक्स भी चलता काफी लंबे समय तक, तो एग्जाम में भी ऐसा देखने को कभी कभी मिलता है। तो तुक्का लगाने की सोचना भी मत आप लोग। चलिए अगला प्रश्न है, आईपीसी 1980 इज इंप्लीमेंटेड फॉर। तो जो आईपीसी एक्ट आया था उसे क्यों इंप्लीमेंट किया गया था, क्यों लागू किया गया था? थेफ्ट ऑफ इंफॉर्मेशन के कारण, या फिर थेफ्ट ऑफ ज्वेलरी के कारण, या थेफ्ट ऑफ मनी के कारण, या फिर इन सभी के कारण। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही आंसर बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा कि आईपीसी, आईपीसी 1980 को लागू करने के पीछे सबसे बड़ा उद्देश्य था इंफॉर्मेशन चोरी को रोकना। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कंपनीज एक्ट 2013 इंश्योरेंस फॉर। तो कंपनी एक्ट 2013 किस बात को सुनिश्चित करता है? कंपनी एक्ट किस बात को सुनिश्चित करता है? ई डिस्कवरी को, साइबर फोरेंसिक को या Cyber Security को या फिर इन सभी को? तो याद रहे कंपनी एक्ट 2013 जो लागू किया गया था यह इन सभी को सुनिश्चित करता है, ई डिस्कवरी, साइबर फोरेंसिक और Cyber Security. इसलिए राइट आंसर आपका यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, एनसीएफएस स्टैंड फॉर, एनसीएफएस का मतलब क्या होता है? इसका फुल फॉर्म आपसे मात्र पूछा गया है। नेशनल Cyber Security फ्रेमवर्क होता है या नेशनल क्रोम सिक्योरिटी फ्रेमवर्क होता है या नेशनल साइबर सिक्योर्ड फ्रेमवर्क होता है या फिर ये सभी होते हैं या इनमें से कोई नहीं होता है, ऐसा कुछ भी मान लीजिए। तो याद रहे एनसीएफएस का फुल फॉर्म होता है नेशनल Cyber Security फ्रेमवर्क। क्या होगा? National cyber security framework. Option A is a correct answer. Next question, question number 10 है, which of the following is a consider a cyber security challenges. तो यहां पर Cyber Security की चुनौतियों के बारे में पूछा गया है, कौन कौन सी चुनौतियां इसके सामने होती है। रैंसमवेयर, ब्लॉकचेन, आईओटी। तो रैंसमवेयर आप भली भांति जानते हैं, ये एक प्रकार का वायरस है। ब्लॉकचेन, ब्लॉकचेन भी एक तरह से वायरस का जैसा ही काम करती है, एक प्लेटफॉर्म है ये। आईओटी, ठीक है ना, internet of things, inter IoT का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet of things. तो यहां पर आपको आंसर दे रहे चुनौती कौन कौन सी दोस्तों, तो ये तीनों ही जो है Cyber Security के सामने विशेष रूप से चुनौती का काम ही करते हैं। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईओटी अर्थात कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स का फुल फॉर्म क्या है? तो मैं बार बार बोल ही रहा हूं, internet of things, internet of things, तो इंट्रानेट नहीं, internet of things, things, internet of things, internet of things, ठीक है ना, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। या स्पेलिंग मिस्टेक याद रखिए, इंट्रानेट है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स नहीं है, ठीक है, बल्कि इसका राइट आंसर क्या होगा? इंटरनेट ऑफ थिंग्स। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the main reason for compromised data security is a lack of. Cyber security के अंतर्गत जो हम समझौता करते हैं डाटा सिक्योरिटी से, डाटा सिक्योरिटी के साथ जो समझौता करते हैं किस कमी के कारण करते हैं? एन्क्रिप्शन कमी के कारण, ऑथेंटिफिकेशन, ऑथेंटिकेशन के कारण की कमी के कारण, इन दोनों कमी के कारण। तो एक पहले तो आप राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, दोनों, एन्क्रिप्शन और ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन। तो जब भी Cyber Security की बात आती है ना, तो इंक्रिप्शन, क्योंकि इंक्रिप्टेड जो डाटा होता है वो विशेष भूमिका निभाता है Cyber Security के लिए, है ना। किसी भी डेटा की सिक्योरिटी के लिए इंक्रिप्टेड डेटा बहुत मायने रखता है, बहुत जो है उसको हेल्प करता है डेटा को सुरक्षित रखने के लिए। तो यह ये इसकी अगर यदि कमी होती है Cyber Security में, तो फिर हमें वहां डेटा सिक्योरिटी के साथ में कंप्रोमाइज करना होता है। उसी तरह से ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन भी एक विशेष जो है एक की बोल सकते हो डेटा को सुरक्षित रखने की, सिक्योर रखने की। लेकिन अगर इसका अभाव होगा तो डेटा सिक्योरिटी के साथ हम कहीं ना कहीं समझौता कर रहे हैं, कंप्रोमाइज कर रहे हैं।
इसलिए राइट आंसर यहाँ पर भी ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है, cloud computing basically related to. तो पूछा गया कि क्लाउड कंप्यूटिंग जो है किससे संबंधित है, डेटा अवेलेबल ऑन क्लाउड से संबंधित है या डेटा अवेलेबल ऑन मोबाइल या डेटा अवेलेबल ऑन कंप्यूटर या फिर इन सभी से संबंधित है। तो याद रहे क्लाउड कंप्यूटिंग जो है यह basically data available on cloud से संबंधित है, data available on cloud. Clear है, option A is correct answer. Next question है, which of the following is a type of social engineering attacks. Social engineering attacks के बारे में, के प्रकारों के बारे में पूछा गया है। सोशल इंजीनियरिंग अटैक के प्रकार कौन-कौन से हो सकते हैं? प्रकार है ransomware, phishing attacks, cloud attacks या फिर इनमें से कोई नहीं। तो याद रहे दोस्तों फिशिंग अटैक्स जो है, फिशिंग अटैक्स जो है इंजीनियरिंग, सोशल इंजीनियरिंग अटैक्स का एक प्रकार है। क्लियर है। तो फिशिंग अटैक्स भी एक जो है वायरस के थ्रू किया गया अटैक ही होता है। जैसा मैंने अभी बताया ना आपको कि डिजिटल अटैक की जब भी बात आएगी तो समझ लीजिएगा कि यहाँ वायरस के द्वारा अटैक की जाने की बात हो रही है। ऑप्शन बी इस करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a variant of blockchain attack. Blockchain attack के वेरिएंट पूछे गए हैं, कौन कौन से वेरिएंट हो सकते हैं? निम्नलिखित में से कौन सा ब्लॉकचेन अटैक का वेरिएंट हो सकता है? एक्लिप्स, पोली, डिडोस या फिर ये सभी। तो याद रखिए दोस्तों ये सभी, ठीक है ना। डिस्ट्रीब्यूटेड डेनियल ऑफ सिक्योरिटी, तो एक्लिप्स, पोली, डीडोस ये सभी जो है ब्लॉकचेन अटैक के क्या है, वेरिएंट है। नाम बिल्कुल रट लीजिएगा, ठीक है ना, रट लीजिएगा। एक्लिप्स, पोली और डीडोस क्या है, ये ब्लॉकचेन अटैक के क्या है, वेरिएंट है, प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन इसका डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a type of social engineering attacks. Same question repeat हुआ है, लेकिन यहाँ पर है ना, पहले हम जो डिस्कस कर चुके हैं सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है, लेकिन यहाँ ऑप्शन अलग होंगे, याद रखिएगा। निम्न में से कौन सा सोशल इंजीनियरिंग अटैक का प्रकार है, प्रकार पूछे गए हैं। बैटिंग है, स्केयरवेयर है या प्रोटेक्स्टिंग है या फिर ये सभी है। तो यहाँ पर भी राइट आंसर इसका डी ही होगा, ये सभी बैटिंग, स्केयरवेयर और प्रोटेक्स्टिंग, ये सभी इसके प्रकार हैं, इसके सोशल इंजीनियरिंग अटैक्स के। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cyber offences are, cyber crime या साइबर अपराध जो होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं? इलीगल मेट एक्शन या लीगल मेट एक्शन। तो यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों ही करेक्ट आंसर है इसके। साइबर ऑफेंसेस के लिए लीगल मेट हो या इलीगल मेट हो, दोनों ही क्या है, साइबर रूप में ऑफेंसेस से अपराध है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cyber crime usually include, cyber crime जो होता है या साइबर अपराध जो होते हैं वो किस किस को इंक्लूड करते हैं? तो वायरस को, वर्म अटैक को, हैकिंग को या डेनियल ऑफ अटैक्स को। तो दोस्तों याद रखें, अटैक की जब भी यहाँ बात आ रही है ना, तो क्या मतलब होगा, क्या मतलब होगा? सोशल मीडिया पर ही अटैक करना वायरस के थ्रू। तो वायरस, वॉर्म अटैक, हैकिंग और डेनियल ऑफ अटैक्स, तीनों ही इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है the offences include in IT act 2000 में दो, IT act 2000 जो आया था उसमें कौन कौन से इन, आ, इनको जो है ऑफेंसेस को, अपराधों को इंक्लूड किया गया था। ध्यान सुनिएगा, tampering with the computer source document, computer के डॉक्यूमेंट के साथ छेड़छाड़ करना, क्या ये IT act 2000 में अपराध के रूप में शामिल है? ऑप्शन बी कहता है hacking with the computer system, किसी का कंप्यूटर सिस्टम को हैक कर लेना, क्या ये IT act 2000 के तहत एक अपराध है? एग्जैक्टली ये दोनों ही IT act 2000 के तहत अपराध है। ऑप्शन आपका सी सही होना चाहिए, बोथ, ठीक है ना, A and B are correct option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Power of controller, power of controller to give direction includes, includes, तो पावर ऑफ कंट्रोलर जो है डायरेक्शन देने के लिए किसको शामिल करता है? IT act 2000 को, IT act 2001 को, है ना, तो आप समझते हैं दो हज़ार, IT act 2001 या 2002 तो नहीं था, तो ऑप्शन ए ही आपका सही आना चाहिए। तो पावर ऑफ कंट्रोलर जो है, पावर ऑफ कंट्रोलर डायरेक्शन देने के लिए IT act 2000 को जो है कवर करता है, उसको फॉलो करता है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है twenty one, most common cyber crime committed against women are. पूछा गया है कि जो सामान्य महिलाओं के विरुद्ध जो सामान्य अपराध होते हैं, साइबर अपराध है ना, साइबर अपराध की बात हो रही है, वो कौन कौन से हो सकते हैं? ऑप्शन ए कहता है साइबर ब्लैकमेल, है ना, साइबर ब्लैकमेल, ब्लैकमेल करना लेडीजों को, है ना, वुमेन्स को ब्लैकमेल करना, थ्रेट्स करना, उनकी चोरी करना, या स्टॉकिंग मतलब कि छेड़छाड़ करना, उसका पीछा करना, उसका पीछा करना, ठीक है ना। तो याद रहे साइबर ब्लैकमेलिंग हो, थ्रेट्स हो या स्टॉकिंग हो, ये तीनों ही कॉमन, ये तीनों ही क्या है, कॉमन ऑफेंस है, तीनों ही कॉमन ऑफेंसेस हैं। क्लियर है, इसलिए ऑप्शन डी सही होना चाहिए। नेक्स्ट है cyber stalking use, cyber stalking use, तो साइबर स्टॉकिंग किस आ, कैसे इसका किसका उपयोग करता है, सोशल मीडिया का, क्लाउड अटैक का या दोनों का? तो जब भी कोई व्यक्ति महिलाओं के का पीछा करता है या उसकी छेड़छाड़ छेड़खानी करता है तो किस प्लेटफॉर्म का प्रयोग करता है, किसके प्रयोग करता है? तो चूंकि हमें साइबर की बात करें ना, साइबर क्राइम की बात करें, तो साइबर क्राइम फिजिकली रूप से आकर के या फिजिकली मिलकर के नहीं किया जाता, बल्कि ये इंटरनेट के माध्यम से किया जाता, की जाने वाला अपराध है। तो किस किस का उपयोग करता है एक इस प्रकार का क्राइम करने वाला, सोशल मीडिया का, क्लाउड अटैक का या दोनों का? तो एग्जैक्टली दोनों का, सोशल मीडिया का भी और क्लाउड अटैक दोनों का ही प्रयोग यह करता है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होना चाहिए, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होना चाहिए।
ठीक है, क्लाउड अटैक और सोशल मीडिया, क्लाउड अटैक और सोशल मीडिया दोनों ही करेक्ट आंसर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर ए सही बता रहा है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 को मैं चेक करके आपको जो है नोट्स के माध्यम से आपको इसको सही करवा दूंगा, ठीक है ना। इसमें जहां तक मेरा मानना है ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होना चाहिए, ऑप्शन सी, ठीक है ना। क्लाउड अटैक, क्लाउड अटैक देखिए cyber stalking, cyber stalking digitally रूप में महिला का पीछा करना किसके द्वारा पीछे किया जा सकता है? सोशल मीडिया का, तो एग्जैक्टली सोशल मीडिया के माध्यम से महिला को परेशान किया जा सकता है। लेकिन क्लाउड अटैक, क्लाउड अटैक का मतलब यह हुआ कि क्लाउड मतलब इंटरनेट पर इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन किसी व्यक्ति के बारे में होती है जिसके माध्यम से पीछा करना, उस डेटा को अटैक करके उसका पीछा करना बहुत आसान हो जाता है। तो इसीलिए मैंने कहा कि यहाँ पर राइट ऑप्शन आपका सी होना चाहिए, लेकिन यहाँ ऑप्शन में ए बताया जा रहा है, तो इसको मैं चेक करके और आपको कमेंट के माध्यम से अपडेट करवा दूंगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 23 है, cyber bullying includes, cyber bullying includes, cyber bullying क्या है? साइबर बुलिंग मतलब क्या होता है? बदमाशी, हिंदी में बहुत अच्छा प्यारा वर्ड है बदमाशी, ठीक है। तो साइबर बदमाशी को, बदमाशी किसको शामिल करती है, मतलब किसे कहते हैं? डेथ थ्रेट्स, डेथ थ्रेट्स या मिसलीडिंग या फिर एब्यूसिव स्टेटमेंट्स, एब्यूसिव स्टेटमेंट्स या फिर ये सभी। तो एग्जैक्टली दोस्तों ये सभी जो है साइबर बुलिंग के अंतर्गत आते हैं, साइबर बुलिंग के, है ना। बुलिंग मतलब बताया ना, साइबर बदमाशी मतलब गलत काम करना। तो डेथ थ्रेट्स आ जाएगा इसमें, मिसलीडिंग आ जाएगा और एब्यूसिव स्टेटमेंट्स भी इसमें इंक्लूड होंगे। क्लियर है। नेक्स्ट है cyber bullying is the bullying that takes place over. Cyber bullying एक ऐसा, साइबर बुलिंग जो है, है ना, किसका माध्यम से किया जाता है? साइबर बुलिंग मैं यह कहें कि ये जो अपराध है या जो बदमाशी है ये किसके माध्यम से की जाती है? सेल फोन के द्वारा की जाती है, कंप्यूटर के द्वारा की जाती है, टेबलेट के द्वारा की जाती है। तो यार देखिए ना, आ, किसी का आ, बुलिंग करना है, पीछा करना, परेशान करना है तो सेल फोन से भी कर सकते हो आप, कंप्यूटर से भी कर सकते हो, टेबलेट से भी कर सकते हो। क्लियर, ऑप्शन आपका ऑटोमेटिकली डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आपका, cyber bullying can occurs through, occurs through किसके द्वारा पूछा जा रहा है, किसके द्वारा, किसके द्वारा किया जाता है? एसएमएस, टेक्स्ट। अब ये तो समझ गए कि हम कंप्यूटर के माध्यम से, सेलफोन के माध्यम से भी कर सकते हैं, तो उसमें भी किसके द्वारा? क्या सिर्फ एसएमएस के द्वारा ही हम बुलिंग कर सकते हैं, या टेक्स्ट मैसेज के द्वारा भी बुलिंग कर सकते हैं, या ऐप के द्वारा भी बुलिंग कर सकते हैं? तो हम जो है इन सभी के द्वारा बुलिंग कर सकते हैं या किया जा रहा है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? इसी के साथ में हमारा एक छोटा सा प्यारा सा सेशन था, ये होता है कंप्लीट। और अगला लेक्चर नंबर आठ में भी इसी टॉपिक को हम कंटिन्यू करेंगे भाग दो के रूप में, ठीक है ना। भाग दो के रूप में, पार्ट दो के रूप में, पार्ट दो के रूप में, पार्ट टू के रूप में जो है हम लेक्चर नंबर आठ पर डिस्कस करेंगे। इसी आपका जो टॉपिक है ना यही होगा साइबर सुरक्षा का परिचय, लेकिन क्वेश्चन पूरे अलग होंगे। थर्टी क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं अगले लेक्चर में। क्लियर दोस्तों? तो मिलेंगे इसी के साथ में नए सेशन में, नए सेशन में और प्रयास चल रहा है क्लासेस कंटिन्यू करने का, सभी क्लासेस अपने समय पर कंटिन्यू करने का, लेकिन दोस्तों अभी भी नहीं हो पा रहा है। लेकिन फिर भी प्रयास कर रहा हूँ कि कम से कम आप थर्ड ईयर वालों को तो सेशन में कंटिन्यू दे पाऊँ आप लोगों को, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, धन्यवाद यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you sir.